इतनी खुश रहने के पीछे का राज। कुछ महीनों पहले की बात है, मैं नए किराए के तीसरे माले में शिफ्ट हुई थी। किराए का फ्लैट दो कमरों का था, दो बालकनियाँ थी, एक बालकनी रसोई में और एक हॉल में थी, जो कि रोड वाले साइड पर थी। रोड के ठीक सामने बड़े बड़े बंगले थे। मैं अक्सर शाम के वक्त जब बालकनी में जाती तो ठीक मेरे सामने वाले बंगले में एक औरत, जो कि उम्र में बड़ी थी, पचपन साल के करीब उनकी उम्र होगी, अपने बगीचे के पेड़ पौधों में पानी डालती दिखती थी। मैं उनको देखकर मुस्कुरा देती थी, वह भी हमेशा मुस्कुराती रहती थी। मुझे उनका इस उम्र में भी इस तरीके से मुस्कुराना अच्छा लगता था। धीरे धीरे समय के साथ मैं हर रोज़ बालकनी में जाकर आंटी के घर की ओर देखती, वो हमेशा कुछ ना कुछ काम करती नजर आती। उनके घर में मुझे कोई आदमी नहीं दिखता, बस आंटी, उनका छोटा सा पोता और शायद उनकी बहू, बस यही उनका परिवार था। मुझे अब भी लगता था कि कुछ गड़बड़ है, क्योंकि बहू सुबह पहले तैयार होकर चली जाती और बेचारी आंटी पूरा दिन घर संभालती, पोते का सारा काम करती। कई बार तो लगता जैसे आंटी आया बनकर रह गई थी, कोई उनको सुनने वाला भी नहीं था। एक दिन मैंने आंटी को जोर से आवाज़ देकर कहा, मैं बाजार जा रही हूँ, आप भी चलेंगी? आंटी ने कहा, नहीं, सोनू स्कूल से आता होगा, उसे खाना खिलाना है, आज नहीं फिर कभी चलती हूँ। अब तो शक यकीन में बदल गया कि उनकी बहू सारा काम अपनी सास से करवाती है, बेचारी आंटी। मंगलवार के दिन पास के मंदिर में पूजा थी। मैंने आंटी से कहा, चलिए थोड़ा पुण्य कमा लेते हैं, पूजा में आप चलेंगी ना? आंटी ने कहा, नहीं बेटा, थोड़ा व्यस्त हूँ, तुम होकर आओ। मैंने दुखी मन से कहा, ठीक है, आते समय आपके लिए प्रसाद लेते आऊंगी। आंटी ने मुस्कुराकर कहा, ठीक है बेटा। ऐसे ही समय निकलता गया। मुझे आंटी को देखकर उन पर बड़ी दया आती और मैं मन ही मन उनकी बहू को बुरा कहती रहती कि कैसी बेकार बहू है, खुद तो सारा दिन बाहर रहती है, बच्चे को भी नहीं संभालती, वो भी इस बूढ़ी औरत को ही देखना पड़ता है। दो तीन दिन हुए, मुझे आंटी दिखाई नहीं दी। मैंने सोचा कहीं गई होगी, इसलिए मैंने ज़्यादा गौर नहीं किया। लेकिन दो तीन दिन और बीते, नहीं नजर आई। फिर मुझे मन ही मन थोड़ी घबराहट हुई कि कहीं इस बहू ने बेचारी आंटी को कुछ कर तो नहीं दिया, या फिर उन्हें कहीं वृद्धाश्रम में तो छोड़ तो नहीं आई है, तभी मुझे आंटी नहीं दिखाई दे रही। अब एक दिन और बीता, मेरी चिंता और बढ़ने लगी। अब मैंने सोचा थोड़ी हिम्मत करनी पड़ेगी, उनके घर चलकर देख ही लेती हूँ। आखिर मैंने दोपहर के समय जब उनके घर कोई नहीं होता जाने का निश्चय किया। दोपहर के समय मैंने घर की रिंग बजाई। एक बाई I, उसने दरवाज़ा खोला। मैंने कहा, आंटी है? वह बोली, हाँ, आइए आइए, आप वो सामने रहती हैं ना, मैंने देखा है आपको कई बार।
अंदर आइए, मालकिन अंदर ही है। मैं अंदर गई तो देखा वह बिस्तर पर लेटी हुई हैं, काफ़ी कमज़ोर लग रही हैं, ग्लूकोज चढ़ा हुआ है। उन्होंने मुझे देखते ही कहा, अरे तुम आओ आओ, यहाँ मेरे पास बैठो। अब मुझसे रहा नहीं गया आंटी की ऐसी हालत देखकर। मैंने आंटी को गुस्से में कह ही दिया, आंटी आप अपनी बहू को कुछ कहती क्यों नहीं? वह सारे दिन बाहर रहती है, बच्चे को भी नहीं संभालती, उसका काम भी आप ही करते हो, आखिर ऐसी क्या मजबूरी है आपकी? आंटी मुस्कुराते हुए बोली, ऐसा मत बोलो, पहले मेरी बात तो सुनो। एक साल पहले तक हमारा भरा पूरा परिवार था। हम दोनों, हमारे बेटा बहू, मेरा पोता, हम सब बड़ी खुशी खुशी रहते थे। फिर कोरोना आया। इस कोरोना ने हमसे सब कुछ छीन लिया। पहले ये और फिर मेरा बेटा भी ये दुनिया छोड़कर चला गया। पीछे रह गए हम तीनों। जैसे तैसे तीन चार महीने में एक दूसरे को संभालते हुए हम धीरे धीरे आगे बढ़े। सारी बचत भी धीरे धीरे खत्म होने लगी। फिर मैंने ही अपनी बहू को हिम्मत दी कि उठ, अपने पैरों पर खड़ी हो, इस नन्ही जान को भी पालना है। फिर इधर उधर कोशिश करते हुए आखिर उसकी नौकरी लग गई। हमने जो खोया उसकी भरपाई तो हम जिंदगी भर नहीं कर सकते, पर फिर भी जीना पड़ता है ना। मैं भी अपने बहू और पोते के लिए ही जी रही हूँ, वरना तो इस जीवन में कुछ बचा ही नहीं। जब तक अपने हाथों से पोते और बहू के लिए खाना ना बना लूँ, मुझे खुद खाना अच्छा नहीं लगता। मंदिर में जाने से मिलने वाले पुण्य से कहीं ज़्यादा खुशी मुझे इन दोनों की मुस्कुराहट देती है। यही मेरा कर्म है और ये दोनों ही मेरी दुनिया है। आंटी की बात सुनकर मुझे बड़ा दुख हुआ। मैंने आंटी से कहा, मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं कितना गलत सोच रही थी। आंटी ने कहा, कोई बात नहीं, पर आगे से ध्यान रखना, ऐसे ही बिना सच जाने किसी के प्रति भी अपनी राय नहीं बनानी चाहिए। हाँ आंटी, आप सही कह रही हैं, मैं आगे से ध्यान रखूंगी। अब मैं चलती हूँ, फिर मिलेंगे, आप अपना ध्यान रखना। अब घर आकर मैंने चैन की सांस ली कि आंटी ठीक है, और मन ही मन अपनी सोच पर मुझे बड़ा अफसोस हुआ। अब आगे से ऐसे ही किसी के बारे में अपनी राय नहीं बनाऊंगी। फिर दो दिन बाद आंटी मुस्कुराते हुए पौधों में पानी डालती नजर आई। उनको देखकर मुझे भी बड़ा अच्छा लगा। अब सब ठीक था।